मर गया दुनिया का सबसे गंदा आदमी, पचास साल से नहीं नहाया था। जी हाँ, सही सुना आपने। एक ऐसा व्यक्ति जिन्होंने पचास साल तक स्नान नहीं किया, नहाया नहीं था। तो आज हम इस व्यक्ति के बारे में जानने वाले हैं कि ये कौन है, कहाँ के रहने वाले हैं और उन्होंने पचास साल तक स्नान क्यों नहीं किया। So welcome back to my channel everyone. Video interesting लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक लाइक ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो व्यक्ति आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं, इनका नाम है अमो हाजी। ईरानी मीडिया के रिपोर्ट के मुताबिक चौरानवे वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो गई है। जी हाँ, अब ये दुनिया के सबसे बड़े गंदे आदमी अब इस दुनिया में नहीं रहे। अमो हाजी ने पचास वर्ष तक इसलिए नहीं नहाया था क्योंकि उन्हें डर था कि अगर वो नहा लेंगे तो उन्हें इन्फेक्शन हो जाएगा और उनकी मृत्यु हो जाएगी। इसी कारणवश अमो हाजी ने पचास वर्ष तक स्नान नहीं किया और जब इन्होंने लास्ट टाइम स्नान किया तो उनकी डेथ हो गई। वहाँ के रहने वाले लोग ऐसा कहते हैं कि जब अमो हाजी युवा अवस्था में थे तो उन्हें किसी बात का बहुत गहरा सदमा लगा था, जिसके वजह से उन्होंने नहाने से इनकार कर दिया था और युवा अवस्था से लेकर वृद्धा अवस्था तक इन्होंने कभी भी स्नान नहीं किया। वो गंदगी में रहना ही पसंद करते थे और गंदा ही रहना पसंद करते थे। रास्ते में गिरे हुए चीज़ों को उठाकर खाना, मरे हुए जानवरों को खाना ही उन्हें पसंद था। 2013 में इस व्यक्ति के ऊपर एक मूवी भी बनाई गई थी जिसका नाम था the strange life of Amou Haji. ये एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री मूवी थी और उस डॉक्यूमेंट्री मूवी में दिखाया गया था कि जो अमो हाजी है वो अपना जीवन किस प्रकार व्यतीत कर करते हैं। वो कभी भी नहाना नहीं चाहते थे। अंत समय में उनके गांव में रहने वाले लोग उन्हें फोर्स करने लगे कि अब आप नहा लीजिए, और जब उन्हें नहलाया गया उसके बाद कुछ समय के बाद ही उनकी मृत्यु हो जाती है।
उनकी मृत्यु नहाने की वजह से नहीं, बल्कि उनके दिमाग में बैठे हुए नकारात्मक सोच के वजह से हुई थी। उन्होंने पहले ही सोच लिया था कि मैं नहाऊंगा तो मेरी मृत्यु हो जाएगी और ठीक उनके साथ वैसा ही हुआ। इसलिए कभी भी हमें अपने जीवन में नकारात्मक सोच नहीं लेके आना है, कभी भी नेगेटिव नहीं सोचना है। आपको बता दें कि अमो हाजी के कोई भी रिश्तेदार नहीं थे। वो अकेले ही ईरान के एक देजगाह गांव में रहते थे। वह अकेले ही ईंटों से बनी हुई एक खुली झोपड़ी में रहते थे और मरे हुए जानवरों को खाते थे। बहुत सारे विशेषज्ञ उनके पास गए, उन्होंने उनसे बात की और ये जानने की कोशिश की कहीं अमो हाजी को कोई तकलीफ़ तो नहीं, कोई बीमारी तो नहीं जिसके वजह से वो नहाने को मना करते हैं, पर ऐसा कुछ भी नहीं निकला। अमो हाजी बिल्कुल फिट एंड फाइन थे। वह अपनी मर्ज़ी से ही नहीं नहाना चाहते थे क्योंकि उनके दिमाग में ये बात घर कर गई थी कि अगर वो नहाएंगे तो उनकी मृत्यु हो जाएगी। और ठीक ऐसा ही हुआ। अंत समय में उनके गांव वालों ने उन्हें ज़बरदस्ती ही नहला दिया। नहलाने की वजह से दिन ब दिन उनकी तबीयत खराब होती चली गई और अंत में उनकी मृत्यु हो गई। वीडियो पसंद आया हो आपको तो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक लाइक ज़रूर करके जाए। Thank you, thank you so much.